हाय फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का मोस्ट वेलकम है हमारे चैनल इजी लर्न क्लासेस में। आज देखेंगे देखिए GEOGRAPHY, इसको बोलते हैं हिंदी भूगोल, MCQ multiple choice question part number first. इसके पहले करवाए थे आपको हिस्ट्री का पार्ट वन से पार्ट सिक्स तक, आज करवा GEOGRAPHY का लेकर आ रही है। आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट है SSC, railway, banking, CTET, JTET, other कोई एग्जाम में आपका कहीं GEOGRAPHY से क्वेश्चन पूछा करता है। जो भी क्वेश्चन लाए हैं fifteen question most important question आपके लिए। वीडियो लास्ट तक देखें। वीडियो आपको अच्छा लगता है कि लाइक करके दूसरे को शेयर अवश्य करें। आइए हम क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। सूर्य से दूरी के आधार पर ग्रहों का सही क्रम है, मतलब किसके बाद कौन सा ग्रह है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको पहचानना है। नंबर देखिए, फर्स्ट ऑप्शन है बुध, पृथ्वी, शुक्र, बृहस्पति। सेकेंड ऑप्शन देखिए है बुध, शुक्र, पृथ्वी, बृहस्पति। थर्ड ऑप्शन है शुक्र, बुध, पृथ्वी, बृहस्पति। और देखिए फोर्थ ऑप्शन है शुक्र, पृथ्वी, बुध, बृहस्पति। आप कॉपी निकाल के चेक भी कर सकते हैं कितना पंद्रह में नंबर सही लाते हैं। देखिए सूर्य से दूरी के आधार पर, मतलब सूर्य के बाद कौन सा ग्रह है, कौन सा ग्रह। जान लीजिए कुल मिला के हमारे जो है वो सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। कहा जाता है कि दूरी के आधार पर जो है किसके बाद कौन से कौन से ग्रह आएंगे। ध्यान दीजिएगा, ट्रिक होता है बसपम बी सन, बसपम। देखिए बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल तो नहीं है, बी एन हो गया बृहस्पति। इसका मतलब ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर हो जाएगा कि बुध, शुक्र, पृथ्वी, बृहस्पति, सूर्य दूरी के आधार पर ग्रहों का सही क्रम हो गया। कहा जाए कि सूर्य से सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है, आपको उत्तर देना होगा बुध ग्रह। क्वेश्चन नंबर टू की ओर आते हैं। सूर्य से दूरी के आधार पर सूर्य की और विपरीत सही क्रम, विपरीत मतलब होता है उल्टा, दूरी था उसका उल्टा आना है, ये सीधा हो गया था, ये आपको उल्टा आना है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन आपका है वरुण, अरुण, शनि, बृहस्पति। सेकंड ऑप्शन देखिए है वरुण, शनि, बृहस्पति, अरुण, देख रहे हैं यहाँ पे। और थर्ड ऑप्शन देखिए आपका है यहाँ पे वरुण, वरुण, शनि, बृहस्पति, इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि विपरीत उल्टा। अब सबसे पहले देखिए अंतिम का देखिए होता है वरुण आपका, फिर है अरुण, फिर शनि, बृहस्पति। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक अवश्य करें, दूसरे को शेयर करें, कहीं एग्जाम में फायदा आपको हो जाए। जो वीडियो लास्ट तक देखें।
वीडियो को पहले स्किप ना करें, वीडियो को लास्ट तक अवश्य वॉच करें। निम्नलिखित में से कौन सी देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है? समझिए क्वेश्चन क्या बताएं आपको, कौन सी अंतर्राष्ट्रीय कौन सी देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है 180 डिग्री, सेकेंड 90 डिग्री, थर्ड ऑप्शन है 160 डिग्री और फोर्थ ऑप्शन है 0 डिग्री। बताइए कौन सी देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है? देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका 180 degree. Option third is the correct answer. आइए क्वेश्चन फोर की बढ़ते हैं। यदि गुजरात का मानक समय बहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर को माना जाए और सुबह के सात बजे हों तो भारत के मानक समय पर कितना समय होगा? ये कहा क्या क्या गया, यदि गुजरात का मानक समय, गुजरात का जो है कितना है बहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर को माना जाए और सुबह के कितने बजे हैं, सात बजे हों, तो भारत के मानक समय पर कितना समय होगा? सात चालीस प्रातः मीन सुबह, सात बयालीस प्रातः मीन सुबह, सात पचास सुबह कि सात बीस प्रातः। जब गुजरात का बहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर सुबह के सात बजे हो तो भारत का मानक समय हो जाएगा पूरा पूरी बयालीस मिनट बढ़ जाएगा, फोर्टी टू मिनट क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो आंसर हो जाएगा सात बयालीस प्रातः। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, सात बयालीस प्रातः। आइए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। अपने कक्षीय समतल पर पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कोण क्या होगा? देखिए अपने कक्षीय समतल पर पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कोण क्या है? साढ़े तेईस डिग्री, नब्बे डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री। देखिए बताइए करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? देखिए नंबर फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा यहाँ करेक्ट आपका, साढ़े छियासठ डिग्री जो है पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कोण होता है अपने कक्षीय समतल पर। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। देखिए आपको बहुत इंटरेस्टिंग आने वाला GEOGRAPHY भूगोल की पार्ट से, आप वीडियो को लास्ट देखेंगे बहुत सीखने का मौका मिल जाएगा। यदि भारत में सुबह के दस बजे हो तो अंतर्राष्ट्रीय मानक समय पर क्या समय होगा? पांच सुबह बजेगा, दस ही रहेगा, कि साढ़े पांच सुबह होगा, कि साढ़े चार प्रातः। ध्यान दीजिएगा, जब भी भारत में सुबह दस बजे हो अंतर्राष्ट्रीय मानक समय बात किया जाए तो बिल्कुल आप साढ़े पांच उसमें माइनस कर ले। दस साढ़े पांच के कितना बचेगा, साढ़े चार, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। जब दस बजे हो अंतर्राष्ट्रीय मानक समय पर तो यहाँ क्या पड़ेगा, साढ़े चार सुबह होगा।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तरी अयनांत कहा जाता है, मतलब उत्तरी अयनांत किसे कहते हैं? नंबर देखिए फर्स्ट ऑप्शन है उत्तरी गोलार्ध 21 जून को लंबा दिन व रात छोटी, उत्तरी गोलार्ध 23 मार्च को रात लंबी व दिन छोटा। थर्ड ऑप्शन उत्तरी गोलार्ध 21 सितंबर को दिन लंबा व रात भी लंबी। नंबर फोर्थ ऑप्शन उत्तरी गोलार्ध 22 दिसंबर को दिन रात छोटी। ये आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग आने वाला है, एग्जाम में कोई पूछा जाने वाला सब क्वेश्चन है। वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो अच्छा लगा लाइक करें और फर्स्ट टाइम अगर वीडियो को जो देख रहे हैं सब्सक्राइब अवश्य करें। देखिए उत्तरी अयनांत कहा जाता है जब उत्तरी गोलार्ध 21 जून को लंबा दिन व रात छोटा हो, रात छोटी होती है, मतलब कि 21 जून को दिन लंबा ही होगी और रात क्या होगी, छोटी होगी। तो option number one is the correct answer हो जाएगा। आइए हम आते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। ग्रहों के निम्नलिखित समूहों में से किस समूह के चारों ओर छल्ले हैं? मतलब चारों ओर क्या है, छल्ले पड़ा हुआ है, कौन से वो ग्रह हैं? देखिए नंबर फर्स्ट ऑप्शन देखिए आपका है शनि, नेपच्यून, मंगल, शनि, शुक्र, नेपच्यून, शनि, शुक्र, मंगल, शनि, बृहस्पति, यूरेनस। बताना है कि चारों ओर छल्ले किस ग्रह के हैं। देखिए अब करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका शनि, बृहस्पति, यूरेनस। तो ऑप्शन नंबर देखिए फोर में लिखा हुआ है शनि, बृहस्पति, यूरेनस, आने की हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। आइए क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर आते हैं। पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर घूमने को कहा जाता है। जब पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर घूमता है उसे क्या कहा जाता है? कक्षीय, समतल, प्रदीप्तिवृत्त, घूर्णन, परिक्रमण। देखिए जब पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर घूमते हैं उसको कहा जाता है परिक्रमण। तो यहाँ पे ऑप्शन फोर आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। जब पृथ्वी सूर्य के चारों घूमते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो परिक्रमण कहा जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। निम्नलिखित में से ग्रहों के कौन सा संयोजन गैसीय ग्रह कहलाता है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन नंबर टेन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि कौन सा ग्रह को संयोजन गैसीय ग्रह कहलाता है? बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून, बृहस्पति, मंगल, पृथ्वी, नेपच्यून। थर्ड ऑप्शन है शुक्र, बृहस्पति, मंगल, शनि। और फोर्थ ऑप्शन देखिए आपका है मंगल, शुक्र, शनि, यूरेनस। बताइए गैसीय ग्रह कौन से ग्रह संयोजन कहलाता है? देखिए राइट इसका आंसर होगा आपका Brihaspati, Shani, Uranus, Neptune means option number first is the correct answer हो जाएगा बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून।
आइए हम क्वेश्चन नंबर 11 की ओर बढ़ते हैं और 5 क्वेश्चन बचा हुआ है, ये पूरा आपका पार्ट 1 GEOGRAPHY का कंप्लीट हो जाएगा। आइए देखते हैं, पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है क्योंकि चंद्रमा केवल पृथ्वी का चक्कर लगाता है परंतु अपने अक्ष पर चक्कर नहीं लगाता है। चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर नहीं लगाता है, केवल अपने अक्ष पर चक्कर लगाता है। थर्ड ऑप्शन, चंद्रमा अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने से कहीं अधिक समय पृथ्वी का चक्कर पूरा करने में लेता है। फोर्थ ऑप्शन, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने जितना समय लेता है उतना ही समय अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लेता है। बताइए चारों ऑप्शन में करेक्ट आंसर कौन सा होगा। क्या क्वेश्चन सुनिए फिर से, पृथ्वी चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है क्योंकि बताते हैं करेक्ट आंसर क्या होगा। चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने में जितना समय लेता है उतना ही समय अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लेता है, इसी कारण एक भाग दिखाई देता है। तो ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। आइए क्वेश्चन नंबर हम 12 की ओर बढ़ते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है पश्चिम से पूर्व की ओर, उत्तर से दक्षिण की ओर, पूर्व से पश्चिम की ओर, दक्षिण से उत्तर की। बताना है पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, हमने किस साइड में घूमती है, पश्चिम से पूर्व, उत्तर दक्षिण की पूर्व से पश्चिम, दक्षिण से उत्तर की ओर। ध्यान दीजिएगा पृथ्वी अपने अक्ष पर जब घूमती है तो हमेशा वो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमेगी, मीन्स कहा जाए इंग्लिश में तो वेस्ट से वो ईस्ट की ओर जाएगी। तो नंबर फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट होगा, पश्चिम से पूर्व की ओर अब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है। आइए जिस क्वेश्चन को थर्टीन है, भारत की मानक देशांतर है बेरासी डिग्री पूर्व देशांतर, तिरासी डिग्री तीस मिनट पूर्व देशांतर, बेरासी डिग्री तीस मिनट पूर्व देशांतर और बेरासी डिग्री फिफ्टी पूर्व देशांतर। बताइए करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। भारत की मानक देशांतर है। ध्यान दीजिएगा ये भी आपका मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कहीं पूछ सकता है कि मानक देशांतर क्या है, तो आपको करेक्ट आंसर हो जाएगा बेरासी डिग्री तीस मिनट पूर्व देशांतर। Option number third is the correct answer हो जाएगा। आइए हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। बिग बियर एक उदाहरण, मतलब बिग बियर किसका उदाहरण, किस चीज को कहा जाता है? आकाशगंगा का, नक्षत्र मंडल का, तारा का, गैलेक्सी का। देखिए बिग बियर एक उदाहरण जो है बताइए किसका है? आकाशगंगा, नक्षत्र मंडल, तारा का, गैलेक्सी का। देखिए बिग बियर उदाहरण है नक्षत्र मंडल। किसका है? देखिए बिग बियर उदाहरण किसका है? तो नक्षत्र मंडल का बिग बियर उदाहरण है। आइए हम आज का आपका GEOGRAPHY का आज का अंतिम क्वेश्चन पे आते हैं। विषु के दिन सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है, कर्क रेखा पर, विषुवत रेखा पर, मकर रेखा पर, आर्कटिक वृत्त। बताइए विषु के, विषु के दिन सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है, किस पर पड़ती है? कर्क रेखा पर, विषुवत रेखा पर, मकर रेखा पर, आर्कटिक। ध्यान दीजिएगा विषु के दिन, तो ध्यान दीजिएगा विषु से विषुवत, तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे देखिए करेक्ट हो जाएगा। तो कर्क रेखा देखिए विषुव के दिन सूर्य की सीधे किरणें पड़ती है, किस पर पड़ती है? तो विषुवत रेखा पर पड़ती है। तो 15 का नंबर टू आपके करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त GEOGRAPHY भूगोल के। हम नेक्स्ट टाइम में और वीडियो लेके आएंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा अभी तक लाइक नहीं की, लाइक करके दूसरे को शेयर अवश्य करें। लास्ट तक वॉच करने के लिए आपको thank you.